गुड मॉर्निंग एवरीवन तो एक न्यूज़ है, इस न्यूज़ का आर्टिकल क्या है? REDISCOVERY OF SOUTH ठीक है? तो इस न्यूज़ में क्या बताया गया है? जनरली क्या होता है कि जी ट्वेंटी की मीटिंग होने वाली है इसी मंथ, ठीक है? तो जी ट्वेंटी की मीटिंग जनरली क्या है कि आने वाले तीन साल मीन्स इस साल, उसके अगले साल, इस साल मीन्स नवंबर में, उसके अगले साल इंडिया के पास रहेगी और उसके अगले साल ब्राजील के पास रहेगी। तो ये जो तीनों हैं वर्ल्ड के सदर्न कंट्री हैं, ठीक है? तो मोदी जी का भी भाषण हुआ है, उस भाषण में उन्होंने कहा है कि फिर से साउथ को हमें क्या करना है, यूनाइट करना है। साउथ में काम बहुत कम हुआ है, ठीक है? तो हम देखेंगे तो यहाँ पे लिखा है, देखो, जो बाईस, तेईस, चौबीस, two thousand twenty two, twenty three, twenty four, ये तीन जो ईयर हैं, तीन ईयर में, इसमें सबसे पहली मीटिंग जो जी ट्वेंटी का होना है इंडोनेशिया में, ट्वेंटी थ्री में इंडिया में और ट्वेंटी फोर में ब्राजील में, इन तीन कंट्री में होना है जी ट्वेंटी की मीटिंग्स, ठीक है? तो ये साउथ के स्टेट हैं। उसके बाद हम देखेंगे कि अदर कई ग्रुप्स हैं, जैसे एक है जी सेवेंटी सेवन, तो ये ग्रुप्स ऑफ द वर्ल्ड है, ठीक है? इसमें वर्ल्ड की सभी अच्छी कंट्री, एक, एक छोटी मोटी कंट्री भी इसमें आती है जनरली, ठीक है? अच्छा, उसके बाद कई ऐसे ग्रुप्स हैं, जी सेवेंटी सेवन में इंडिया का उतना वर्क नहीं है, पाकिस्तान ने ज्यादा वर्क किया है, लेकिन इंडिया के वर्क वाले ग्रुप्स कौन कौन से हैं, जैसे यहाँ पे लिखा है ब्रिक्स, ब्रिक्स होता है Brazil, India, Russia, China, South Africa, ठीक है? एससीओ समिट होता है, एससीओ समिट, ठीक है? फिर उसके बाद trilateral and quadrilateral like Quad, Quad है, एक क्वाड एक ग्रुप है जिसमें तीन, चार कंट्री हैं। कौन कौन सी कंट्री हैं? जापान है, अमेरिका है, इंडिया है और यूएई है। <clears throat> ये क्वाड की कंट्री हो गई, ठीक है? उसके बाद है जय, जे ए आई, जय, J stand for, J stand for Japan, A America और आई इंडिया, ठीक है? ये ट्राइलेटरल है। रशिया, इंडिया, चाइना, ये भी ट्राइलेटरल है जिसका एक्रोनिम है R I C, Russia, India, China, ठीक है, रिक। तो ये सब ग्रुप चल रहे हैं इंडिया। इसमें ये मेन फोकस ये बताया गया है कि REDISCOVERY OF SOUTH को कैसे करे, तो जी सेवेंटी सेवन से कंपेयर किया गया। G seventy seven group of the seventy seven countries हैं, ठीक है, जिसमें इंडिया का पार्टिसिपेशन उस लेवल पे नहीं है जिस लेवल पे पाकिस्तान का है, ठीक है, क्योंकि इंडिया उसमें कुछ करता नहीं है। लेकिन ये बताया गया कि इंडिया किन ग्रुप में ज्यादा वर्किंग है, तो ये कुछ ग्रुप्स हैं ब्रिक्स वाले, ब्रिक्स, एससीओ, रिक, जय, ठीक है। और उसके बाद जी ट्वेंटी की मीटिंग्स के बारे में जनरली बताया गया कि जी ट्वेंटी की मीटिंग्स कहाँ हो रही है, twenty two, twenty three, twenty four में, इंडोनेशिया, इंडिया और ब्रा-, ब्राजील, ये सदर्न स्टेट है। तो इस पे वर्क किया जा रहा है। मोदी जी का भाषण है कि रीडिस्कवरी ग्लोबल में जो साउथ पे वर्क कम हुआ है उसको वर्क को हम कैसे इंक्रीज कर सकते हैं।